हेलो स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दो क्वेश्चंस, एक 2015 के एग्जाम में से है, एक 2016 के एग्जाम में से है। दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर क्वेश्चंस हैं। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि कम से कम कितने J-K flip-flops चाहिए एक ऐसा सिंक्रोनस काउंटर डिजाइन करने के लिए जिसकी काउंटिंग सीक्वेंस ये है। Okay, so we need to determine minimum number of JK flip flops required. अब अगर आपको काउंटिंग सीक्वेंस पता है और आप बताना चाहते हो कि उस सीक्वेंस वाले काउंटर में कम से कम कितने flip-flops होंगे, तो उसका प्रोसीजर बड़ा आसान है। जैसे मान लो आपसे पूछा है हम काउंटर डिजाइन करना चाहते हैं जिसकी सीक्वेंस ये है 0 2 1 3 7 4। ओके, कुछ भी लिख दिया मैंने ऐसे ही। तो अगर हम स्टेट 0 पे हैं, हमें एग्जैक्टली पता है कि अगली स्टेट क्या होगी। अगली स्टेट 2 है, फिर उसके बाद 1 है, फिर 3 है, यानी कि हमें पूरी सीक्वेंस के बारे में पता है। तो इसके लिए मिनिमम कितने flip-flops चाहिए होंगे वो डिपेंड करता है सबसे बड़े नंबर पर। इस सीक्वेंस का सबसे बड़ा नंबर है 7। 7 को रिप्रेजेंट करने के लिए 3 बिट्स चाहिए, यानी कि 3 flip-flop से हमारा काम हो जाएगा। ओके, जब सबसे बड़ा नंबर ही 3 बिट्स में रिप्रेजेंट हो रहा है तो बाकी सारे नंबर्स तो 3 बिट्स में रिप्रेजेंट हो ही जाएंगे। अब हमें करंट स्टेट भी पता है और नेक्स्ट स्टेट भी पता है, यानी कि किसी भी गिवन पॉइंट ऑफ टाइम पे जो भी हमारी करंट स्टेट है हमें उससे अगली स्टेट पता है, और हर स्टेट 3 बिट्स में रिप्रेजेंट हो सकती है, यानी कि हम 3 flip-flops यूज करके ऐसा काउंटर डिजाइन कर सकते हैं। अब मैं इसकी डिटेल्स में नहीं जा रहा कि ये कैसे डिजाइन होगा, कॉम्बिनेशनल सर्किट क्या है, बट द थिंग इज यहाँ पे क्लॉक सिग्नल होगा जो तीनों को प्रोवाइड किया जा रहा है, एक कॉम्बिनेशनल सर्किट भी होगा। इस सर्किट की इनपुट में करंट स्टेट जाएगी, यानी कि इस flip-flop की आउटपुट, इस flip-flop की आउटपुट और इस flip-flop की आउटपुट, इसी से हमें करंट स्टेट पता चलेगी। तो इन तीनों को इस सर्किट सी में इनपुट किया जाएगा। फिर ये सर्किट सी कुछ वैल्यूज जनरेट करेगा। ओके, वो वैल्यूज इन flip-flop के लिए इनपुट्स होंगी। देखो, ये सर्किट करंट स्टेट देखेगा और ऐसी इनपुट जनरेट करेगा कि जो नेक्स्ट स्टेट आएगी वो इस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग होगी। मान लो करंट स्टेट किसी भी टाइम पे 1 थी, तो ये सर्किट ऐसी आउटपुट्स जनरेट करेगा कि नेक्स्ट स्टेट 3 हो जाए। ओके, ये बड़ी आसानी से किया जा सकता है, हमने ऑलरेडी ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। अब इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? अगर आपको लग रहा है कि दो flip-flop से काम चल जाएगा तो वो गलत है, क्योंकि देखो पहली बात मैं मानता हूं कि सबसे बड़ा नंबर थ्री है, थ्री दो बिट्स में रिप्रेजेंट किया जा सकता है, बट दो फ्लिप फ्लॉप से ये काउंटर इंप्लीमेंट नहीं होगा, क्योंकि करंट स्टेट के बाद नेक्स्ट स्टेट आप बता ही नहीं सकते। मैं आपको कह रहा हूं कि करंट स्टेट टू है, क्या आपको नेक्स्ट स्टेट पता है? देखो करंट स्टेट अगर टू है तो नेक्स्ट स्टेट टू भी हो सकती है और थ्री भी हो सकती है, क्योंकि करंट स्टेट टू होने का मतलब ये वाला टू है या ये वाला टू है, ये तो हमें पता ही नहीं। अगर ये वाला टू है तो नेक्स्ट स्टेट ये रही, अगर ये वाला टू है तो नेक्स्ट स्टेट ये रही, यानी कि इसमें थोड़ा सा नॉन डिटर्मिनिस्टिक बिहेवियर भी है। देखो मैं मानता हूं ये सारे नंबर्स दो बिट्स में रिप्रेजेंट किए जा सकते हैं, यानी कि जीरो जीरो पहली स्टेट है, उसके बाद अगली स्टेट भी जीरो जीरो, फिर जीरो वन, फिर वन जीरो, फिर वन वन। ओके, तो इस स्टेट पे अगर क्लॉक मिली हम यहां जाना चाहते हैं, इस स्टेट पे अगर क्लॉक मिली हम यहां जाना चाहते हैं, एंड सो ऑन। अब देखो भले ही सारे नंबर्स दो बिट्स में रिप्रेजेंट हो गए, बट हम non deterministic machine physical world में, रियल वर्ल्ड में इंप्लीमेंट नहीं कर सकते, क्योंकि मशीन को यह पता ही नहीं कि हम करंटली इस जीरो पर हैं या इस जीरो पर हैं। तो मेन बात यह है कि हमें इन दोनों जीरोस में डिस्टिंग्विश करना पड़ेगा, इन दोनों वंस में डिस्टिंग्विश करना पड़ेगा। अब दो आइटम्स में डिस्टिंग्विश करने के लिए एक बिट काफी है, यानी कि अगर मैं यहां पे थर्ड बिट ऐड कर दूं तो मेरा काम हो जाएगा। देखो एक और बिट ले लो, उसकी वैल्यू जीरो वन। अब अगर वो थर्ड बिट, मान लो उसे मैं कह रहा हूं बिट एक्स, अगर एक्स की वैल्यू जीरो है तो हम इस जीरो की बात कर रहे हैं, अगर एक्स की वैल्यू वन है तो हम इस जीरो की बात कर रहे हैं। ओके, तो based on value of x हम इन सभी नंबर्स में जो आइडेंटिकल हैं, जैसे ये दोनों थ्री आइडेंटिकल हैं, based on value of x हम इन दोनों में डिस्टिंग्विश कर पाएंगे। सिमिलरली ये x zero one zero one zero one चलता रहेगा। ओके, अब देखो, अब आप क्या करो, आप ऐसा काउंटर डिजाइन कर लो जिसकी काउंटिंग सीक्वेंस ये रही। ओके, अब इस काउंटिंग सीक्वेंस का हर नंबर तीन बिट्स में रिप्रेजेंट हो रहा है। ओके, ये तीन बिट्स ये तो हैं सारे, तो गिवन काउंटर को तीन बिट्स से इंप्लीमेंट कर लो और जो भी फर्स्ट काउंटर की आउटपुट है उसे देखो ही मत, हो गया आपका काम। देखो मैं क्या कह रहा हूं, आप एक ऐसा काउंटर डिजाइन करो जिसकी काउंटिंग सीक्वेंस है जीरो फोर वन फाइव।
Zero four one five two six three seven, two six three seven. तो ऐसा काउंटर इंप्लीमेंट करने के लिए तीन बिट्स चाहिए होंगी, क्योंकि सबसे बड़े नंबर को तीन बिट्स चाहिए, यानी कि हमने तीन flip-flops यूज करके ऐसा काउंटर इंप्लीमेंट कर लिया होगा। ये सर्किट को तो अभी भी हम तीनों ही बिट्स इनपुट में दे रहे हैं, बट जो आउटपुट हम डिस्प्ले करना चाहते हैं, यानी कि करंट स्टेट जो हम देखना चाहते हैं, उसके लिए सिर्फ इन दोनों को ही कंसिडर करो, इसे निग्लेक्ट कर दो। अब जब करंटली आप इस स्टेट पर हो, x की वैल्यू जीरो होगी, बट हम उसे आउटपुट में बता ही नहीं रहे, हम आउटपुट में सिर्फ यही दो बिट्स देखेंगे। ओके, तो आपने क्लॉक दिया, x की वैल्यू वन होगी, काउंटर ने एक्चुअली अपनी स्टेट को चेंज किया, बट आउटपुट चेंज नहीं होगी, क्योंकि आउटपुट में जो बिट एक्चुअली चेंज हो रही है उसे हम देखेंगे ही नहीं। ओके, तो इस क्वेश्चन का आंसर है थ्री। इसे कम से कम तीन flip-flops चाहिए, हमें कम से कम तीन flip-flops चाहिए ऐसे काउंटर को इंप्लीमेंट करने के लिए। अब क्वेश्चन में वर्ड यूज हुआ था minimum number of JK flip flops, minimum तीन है, तीन से ज्यादा जितने मर्जी करते रहो, चाहे आप चार flip-flops यूज कर लो। मान लो यहां पे मैंने एक्स के साथ एक और वाई बिट भी यूज कर ली, उसका कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि दो बिट्स यूज करके हम चार अलग अलग चीजों में डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे, बट हमें डिफ्रेंशिएट सिर्फ दो में ही करना है। ओके, कोई खास फायदा नहीं होगा, बट हाँ यहां पे आप जितनी मर्जी बिट्स रिजर्व कर लो इस पर्पस के लिए, मिनिमम एक चाहिए, तो दो बिट्स चाहिए इन नंबर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए। ओके, क्योंकि सबसे बड़ा नंबर दो बिट्स में रिप्रेजेंट होगा। एक बिट चाहिए इन जो आइडेंटिकल नंबर्स हैं उनमें डिफरेंशिएट करने के लिए। ओके, तो आपका आंसर हुआ थ्री फर्स्ट क्वेश्चन का। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन जो gate 2016 में पूछा गया था। इसमें भी ऐसा ही है, इसमें हमें दो बिट्स की जरूरत पड़ेगी सबसे बड़े नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए। देखो जीरो वन टू थ्री, यानी कि सबसे बड़ा नंबर है थ्री। थ्री को रिप्रेजेंट करने के लिए दो बिट्स की तो जरूरत पड़ेगी ही। तो जीरो, नेक्स्ट स्टेट है वन, फिर नेक्स्ट स्टेट है जीरो, फिर नेक्स्ट स्टेट है टू, फिर नेक्स्ट स्टेट है जीरो, और उसके बाद फिर से नेक्स्ट स्टेट है थ्री। अब यहां पे भी नॉन डिटर्मिनिस्टिक बिहेवियर आ रहा है। देखो करंटली अगर हम यहां पर हैं मतलब कि प्रेजेंट स्टेट जीरो है तो नेक्स्ट स्टेट वन होगी। बट हमें यह भी तो पता होना चाहिए कि इन तीनों में से कौन सी जीरो की बात हो रही है। अगर मैं सिर्फ आपको यह बताऊं कि प्रेजेंट स्टेट जीरो है तो आप ये तो नहीं बता सकते कि नेक्स्ट स्टेट क्या है। हो सकता है वो वन हो, हो सकता है वो टू हो, हो सकता है वो थ्री हो। यानी कि जीरो के बिना जितने भी नंबर्स बचे वन टू थ्री कुछ भी आ सकता है। तो एक्चुअली हमें तीन सिमिलर चीजों में डिफरेंशिएट करना है। तीन चीजों में डिफरेंशिएट करने के लिए कम से कम दो बिट्स की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि एक ही बिट यूज करूंगा मैं तो मान लो यहां पे मैंने उस बिट की वैल्यू ले ली जीरो, यहां पे ले ली वन, इसके लिए क्या वैल्यू लूं? एक बिट की वैल्यू या तो जीरो होगी या वन होगी। तो तीन चीजों में डिफरेंशिएट करने के लिए मुझे दो बिट्स लेनी पड़ेंगी, एक यहां पे एक यहां पे। ओके, तो मान लो ये वैल्यू है जीरो जीरो, ये वैल्यू है जीरो वन और ये वैल्यू है वन जीरो। ओके, अब यहां पे इस केस में देखो, सॉरी ये जीरो वन यहां पे आना चाहिए। देखो हम जीरोस में डिफरेंशिएट करना चाहते हैं, ये, ये और ये, तो इन तीनों के लिए हमने ये दो bits, bit X and bit Y की वैल्यू अलग अलग ले ली, जीरो जीरो, जीरो वन और वन जीरो, यानी कि अब ये तीनों जीरोस अलग अलग हो जाएंगी। तो आप कहोगे इसके लिए, इसके लिए और इसके लिए एक्स वाई की वैल्यू क्या हो, कुछ भी ले लो, फर्क नहीं पड़ता। मैं ऐसा करता हूं सभी के लिए जीरो जीरो ही ले, ले लेता हूं। ओके, आप कुछ भी ले लो, doesn't matter. The thing is दो प्लस दो, चार फ्लिप फ्लॉप्स की जरूरत पड़ेगी। ओके, तो 2016 वाले क्वेश्चन का आंसर आया चार। अब आप देखो इसका आंसर आया था तीन और इसका आंसर आया चार। अब नोटिस करो हम चार फ्लिप फ्लॉप्स यूज तो कर रहे हैं, चारों की आउटपुट जो है उसे यूज करके हम नेक्स्ट स्टेट डिटरमाइन भी करेंगे। काउंटर की एक्चुअली जो काउंटिंग सीक्वेंस है वो होगी जीरो वन फोर, जीरो उसके बाद आया वन, उसके बाद आया फोर, फोर के बाद टू, फिर ये है एट।
और ये है थ्री, थ्री के बाद दोबारा जीरो, यानी कि एक्चुअली जो काउंटर इंप्लीमेंट हुआ है उसकी काउंटिंग सीक्वेंस यही है। बट जब हम आउटपुट देने वाले हैं, यानी कि मान लो हमने आउटपुट में एक डिजिटल स्क्रीन कनेक्ट कर रखी है, उस डिजिटल स्क्रीन की चार इनपुट्स हैं, ओके, हम सिर्फ यही दो बिट्स ही आउटपुट जनरेट करने के लिए यूज कर रहे हैं। इन दोनों बिट्स को हमने परमानेंटली जीरो ही बना दिया, ओके। यहां पे ये दोनों बिट्स अवेलेबल तो हैं बट हम उससे आउटपुट नहीं डिटरमाइन कर रहे हैं, ओके। तो आउटपुट में क्या आएगा, जीरो, फिर वन, फिर जीरो, फिर वन, फिर जीरो, सॉरी फिर टू, फिर जीरो, फिर थ्री, ओके। तो जो रिक्वायर्ड था वो इंप्लीमेंट हो गया। इसे करने के लिए चार फ्लिप फ्लॉप्स कम से कम चाहिए ही चाहिए, ओके।